देर स्टुडेंट्स आजम कराज सिख्षते NCRT मैथ अक्सरसाइज 1.2 के सम करेंगे 9 to 12 नाइन समय स्टुडेंट्स तू स्टिच ए सार्टे 2 मीटर 15 सेंटेमीटर कलोथ इस रिखवाइब एक सार्ट को सेलने के लिए 2 मीटर 15 सेंटेमीटर कलोथ के आवशकता है 40 मीटर कलोथ में से कितनी सार्टे सिली जा सकती है और कितना कपड़ा सेस बचेगा कैसे पता लगेगा जो एक सार्ट में कपड़ा लगता है स्टुडेंट से उससे हमें जो हमारे पास टोटल कपड़ा है उसको डिवाइड कर देंगे तो पता चल जाएगा कि कितनी सार्ट बढ़ेंगी अब जैसे हमारे को टू मीटर 15 सेंटी मीटर की बजाय के देते कि टू मीटर कपड़ा रिक्वाइड है तो टू मीटर में कितनी सार्ट बढ़ती एक और अगर हमारे पास फॉर मीटर होता तो कितनी बढ़ती टू और सिक्स मीटर होता तो कितनी बढ़ती थरी कैसे पता लगया फॉर को अमने टू से डिवाइड किया तो टू आया इट मिज टू सार्ट में जी सिक्स को टू से डिवाइड किया तो थरी इट मिज थरी साथ बढ़ेंगे अब क्या करें अब टू मीटर फिप्टीन सेंटी मीटर से अम क्या करेंगे 40 मीटर को डिवाइड तर देंगे तो हमें पता चल जाएगा कि कितनी शार्ट बढ़ेंगे अब इसके लिए सब सेपे नेम स्टेटमेंट क्या लिखेंगे टोटल कलोप्त इक वर्टू 40 मीटर 2 3 अब अगर हम इसके सेंटी मीटर कनाना चाहिए तो क्या होगा 1 मीटर में 100 सेंटी मीटर होता है इस्टूडेंट्स तो 2 मीटर में कितने हो गए 200 और 15 ये अलग से है तो 215 सेंटी मीटर होगा तो इसके सेंटी मीटर बनाएंगे कुछ अब इसी परकार इसके भी सेंटी मीटर बनाना चाहिए तो इसको 100 से मुटिपलाई कर दो इसके सेंटी मीटर बन जाएंगे तो कितने वाण गए? 4000 cm 4500 cm लाई गया तो 4000 cm यह हमारे पास total cloth है और एक cert सेलने के लिए रिक्वारिक कितना है कपड़ा? इतना अब हमें 2 answer देने हैं सबसे पहले पुछा How many cert can be states me? तो लिखेंगे show number ओफर ओपर पैन भी stitched equal to निखानेंगे दूसरा क्या पुछा है show the cloth कि अब बताया तो जैसे वैसे ही करना है जो हमारे पास कपड़ा है उसको हमें एक शर्ट में जो कपड़ा रगता उससे डिवाइड कर देगे तो मैं पता ज़़ाएगा कि कितनी शर्ट बढ़नेगी इसमें थरी डिजिट है थरी इसके लिए तो कितने पर जाएगी टेबल व कि यहां नाइन में से वन माइनस किया एट और यहां थरी है थरी में से टो माइनस किया वन उतारी जीव अब कितरह पर जाएगी टेबल पाई थिंक के एट पर चली जाएगी 8 5 जा 40 बचे 4 8 बन जा 8 8 में 4 एट किया 12 बचा कितना 1 8 2 जा 16 16 में 1 एट किया 70 0 5 में से 2 माइनस किया 3 और 8 में से 7 माइनस किया 1 यह तो रिमेनी रहतो रिमेनी और यह तो से जुलता बच गया और यह तो यह तो क्या आया सेंटीमिटर सेंटेमिटर का तो सेंटेमिटर बचेगा और ये क्या है सट्स अब इनको नहाइग को देगे नमबर आप सट्स के एंविस्टीस दे 18 और दा करोथ विल रिमेंट 130 cm यह अपना नाइट सम होगा स्टूनेंट्स अब यह 10 सम करते हैं 10 सम करते हैं 10 सम स्टूनेंट्स मेडिशन इज पैड़ इन बॉक्सिज दवाई डिबो में पैड की वही है इज वेगिंग 4 kg 500 g परतेक का वजान 4 kg 500 g है How many such boxes can be loaded in a van which cannot carry beyond 800 kg ऐसे कितने डिबबे एक van में load किये जा सकते हैं जो 800 kg से ज्यादा नहीं ले जा सकती तो क्या करना पड़ेगा 800 kg वो van वजन ले जा सकती इससे ज्यादा नहीं ले जा सकती तो इसको हम one box के weight से divide कर देंगे तो हमें पता चल जाएगा कि उसके अंदर ऐसे कितने box हमें रख सकते हैं load कर सकते हैं तो इसमें सबसे पहले हम क्या लिखेंगे weight ओफिं इच बॉक्स अब हम क्या लिखेंगे क्यों हम टॉक्स ताल मारे उंदर के लिखेंगे बाझस रुप से आधित गुप भंप के लिए। घंट प्यून के उीड़ने कि यह कर लिए। केजी जो 800 केजी से ज़्यादा नहीं ले जा सकती तो कितने रोड कर सकते हैं जो यह वेट है इसको एक box के वेट से । डिवाइड करतेंगे 800 केजी दिवाइड 4 केजी 500 जी अब डिवाइड 800 जिए और ये है 4 kg 500 g तो आपने करेंगे या तो सभी kg में हो या गेराम में हो तो इसका क्या करेंगे इसके 20 gram बनाएंगे 1 kg में 1000 gram अपर इसको 1000 से multiply कर देंगे तो इसके curricular बन जएएगे एन अंडर्ड multiply 1000 तो ये क्या होगएगा great gram divide इसके gram तो इसको भी 1,000 से multiply कर देंगे और पलस यह 500 G अब इसको क्या करेंगे 1, 2, 3, 4, 5 8 के last में 5 टाइम 0 और G और divide इदा रहे यह तो हो गए 4,000 और यह 500 तो क्या हो गया 4,500 G अब क्या करेंगे इसको हमें बाई में कर देंगे 1, 2, 3, 4, 5 बाई 4,500 divide को हमें बाई में कर सकते हैं 1, 2 टाइम 0 से 2 टाइम 0 खटगी और बाकिये को हमें divide कर देंगे क्यूंकि पूरा cancel नहीं होगा यह हमारे पास बच गया 8,000 इसको 45 से divide करो 1 पे गई टेबल 10 में से 5 माइनस किया 5 और 7 में से 4 माइनस किया 3 उतारे 0 7 में 7, 5 जा 35 बचे 3 7, 4 जा 28 28 में 3 एड़ किया 31 5 4 में से 1 माइनस किया 3 फिर उतारे 0 फिर गया 7 पे और फिर यही आ रहेगा और फिर यही बचेगा जो बच गया हो बचा रहेगा उसका हमें कुछ नहीं करना हमें 177 बोक्से इस वैंग में रोड कर सकते हैं और स्टूदेंट्स यह अपना 10 सम कम्प्रीट हो गया आपे 11 सम करते हैं 11 सम ए स्टूदेंट्स दा डिस्टेंस बिट्विन दा स्कूल एंड दा हाउस ओफ ए स्टूदेंट इज 1 किलोमीटर 875 मीटर एक विद्यार्थी के स्कूल और घर की दूरी 1 किलोमीटर 875 मीटर है एवरी डे सी वाक्स बोथ वेज बिट्रीन हर स्कूल एंड होम परती दिन वहें अपने स्कूल और घर के वीचे दोनू रास्ते चलती है यानि एक बार वो स्कूल में आती है और एक बार वापीस अपने घर जाती है तो दो बार होगी है दिस्टेंस फाइन दा टोटल डिस्टेंस कावड वाई हर इन सिक्स डेज छे दिन में उसके दोवारा कावर के गई टोटल डिस्टेंस अपने फाइन आउट है कर लिए समसे पहले आम क्या लिखेंगे दा डिस्टेंस between दा स्कूल एंद दा हाउसे ओफेस्टुनेंट इकल तो 1 किलो मेटर 875 मेटर इसको हम जेक सकतेस्टुनेंट 1.875 किलो मेटर जब किलो मीटर और मीटर को decimal में कनवर्ट करना हो तो ऐसे होता है कि जो decimal के बाद हो थ्री डिजिट होते हैं और यह मीटर इसमें 3 डिजिट में ध्या गया था 1.875 किलो मेटर हो गया उसके घर और स्कुल के बीच की दुरी आवडか एफिकेंगे एक लेक्स 9 वर दो C ओअएंड दैसन कि इन वन डे इसलिए उसने एक दिन में distance का और की कितनी की इसको 2 से multiply करना पड़ेगा क्योंकि वो एक दिन में 2 बार ये दूरी चलती है एक बार आने के लिए एक बार वापिश जा निकलेगी 2 से multiply करतो हो लाइन भी 2, 5, 10 10 कि 0 बचया 1 2 7 जा 14 14 में 1 8 किया 15 और फिर बचया 1 2 8 जा 16 16 में 1 8 किया 17 बचया 1 2 जा 2 2 में 1 8 किया 3 3 जाथ से पहले का 3.750 वो एक दिन में कवर करती है सी कर डिस्टेंस इन 6 डिज उसने 6 दिन में जो डिस्टेंस कवर की जो एक दिन में डिस्टेंस कवर किये है उसको 6 से मल्टिप्लाई करतीगे 3.750 किलोमीटर multiply 6 6,0,0 6,5,0 30 30 की 0 बचे कितने 3,6,7,0 42,42 में 3,8 किया 45, बचे 4, और 6,3,0 18,18 में 4,8 किया 22 12.500 किलोमीटर और इसको हम क्या लिख सकते हैं 22 किलोमीटर 500 मेटर जब decimal नमबर को बात पी सी किलोमीटर और में convert करेंगे तो ये तो किलोमीटर है और ये मेटर है 22 किलोमीटर 500 मेटर की डिस्टेंस हुओ 6 दिन में convert की उसने स्टूदेंस ये अपना 11 सम कम्प्रीट हो गया अब इस 12 सम करते हैं 12 सम स्टूडेंट्स ए वेसल हैज 4 लीटर और 500 अमेल ओप कर्ड एक बरतल में 4 लीटर 500 मिलीटर दही है इन हाव मेनी गलासेज इस ओप 25 अमेल कैपेस्टी कैन इट भी फिल्ड कितने गिलासों में जिसमें परते की जो कैपेस्टी है वो 25 अमेल है कैपेस्टी का मतवल एक गिलास में 25 अमेल आ सकता इस से ज्यादा नहीं कैन इट भी फिल्ड इससे ऐसे कितने गिलास बढ़े जा सकते हैं तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे ए वैसन हैज कर्ड एक वान टू फॉर लीटर फाइव अंडर्ड मिलीटर कैपेस्टी ओफ इज गलास 25 अमेल अब यह हमारे पास टोटल दही है और एक गिलास की कैपेस्टी यह है अब हमने पताना कि कितने गिलास इससे बहे जा सकते हैं तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा जो अमारे पास टोटल दही है उसको वन गिलास की कैपेस्टी से डिवाइड करना पड़ेगा और डिवाइड करने के लिए क्या करना पड़ेगा इसके भी आमने मिले लिटर बढ़ाने पड़ेंगे इसके अमारे पास उसको वन गिलास की कैपेस्टी से डिवाइड करना पड़ेंगे बाइ का मीनिंग भी डिवाइड करना ही होता स्टुडेंट्स तो यह पुरा कैंसल होजेएगा 25 बंजा 25 इदर 25 बंजा 25 बचे 20 उतारा जीरो तो कितने पे गया 25 एचजा 200 होते हैं और फिर ये 0 उतारेंगे और फिर वापश 0 चणातेंगे तो यह आएगा 180, ऐसे आप इसको डिवाइड भी कर सकते हो, 25 बन जा 25, 5 में से 5 माइनस किया 0, 4 में से 2 माइनस किया 2, यह 0 उतारी, 25 जा 200, बचा कुछ ने उतारी 0, नहींगा तो चड़ा ही 0, ऐसे भी 180 आएगा, वैसे भी 180 आएगा, और यह अपना 12 सम कंप्लेट ओगा, स्डास्टोंट और अशरस्ः वाइजेगा, जा तो बचिकते हैं।